नमस्कार दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं अभिशेख बच्चन की मूवी खूमर के बारे में देखा जाए दोस्तो कल के दिन Ghumar Movie का फिल्म फेस्टवल हुआ था और इसी फिल्म फेस्टवल के दौरान अभीशेग बच्चन के साथ कुछ ऐसी खटना घट गई जिसके चलते अभीशेग बच्चन की आख में आसु आ गये और ये ऐसी खटना थी कि जिसको अभिशेक बच्चन सायद अपने जीवन में कभी भूल ना पाएं और अभिशेक बच्चन के फैंस भी ना भूल पाएं दरसल मैं बता दू दोस्तों कि जब अभिशेक बच्चन का मेलबर्न में घूमर मूवी का प्रीमियर हो रहा था और उसी दोरान देखा जाए जितने भी वहाँ पे लोग थे उन्होंने जब इसका प्रीमियर देखा और उसके बाद अभिशेक बच्चन की इस मूवी की काफी ज़्यादा तारीव करी और सभी लोगों ने वहाँ पे खड़े होके तालिया बजाई और देखा जाए उन्हों ने इस मूवी को दी और जिसके चलते देखा जाए घुमार मूवी के जित्ते भी क्रू मेंबर थे वो काफी अबिविवूत हो गए और जिसके चलते अब शेक पच्चन भी देखा जाए काफी ज़्यादा फावूख हो गए और इसी के चलते उनकी आँख से आसू निकलाएं और वो अपने आसू रोब भी ना पाएं और जिसकी तस्वीर दोस्तों आप देख सकते हैं और देखा जाए फिर इसके बाद अब शेक पच्चन ने अपने सहकलाकार जैसे की अंगर बेदी और शामी खैर को गले लगाया इस मूवी को भी बहुत बड़ा अफाइदा होता बेयादिक भी रहा है क्योंकि अगर हम दोस्तों पुक माई सो की बात करें जहां मैंने आज ही आपको बताया था इसका पांच पॉइंट साथ के दवल हो गया है दोस्तों जी हां मैं बता दूँ इसका इस समय बुक माई सो में 10.7 के इंटरेस्ट रेट है और साय जब तक आप ये वीडियो देखें देखें तब तक बुक माई सो में इसका इंटरेस्ट और बढ़ जाए क्योंकि देखा जाए जैसे जैसे घूमर मूवी का प्रमोशन हो रहा है प्रचार हो रहा है वैसे ही वैसे घूमर मूवी बुक माई सो में काफी तेजी से इंटरेस्ट हांसिल कर रही है ऐसे में मैं चाहता हूँ जो अभिशेग बच्चन के फैन है वो जादा से जादा वीडियो शेर करें और घूमर मूवी को जादा से ज ज़्यादा सपोर्ट करें कि अभिशेख बच्चन 4 साल बाद बधे पर Pow Si करने जा रहे हैं ऐसे में यह जो मूवी है आप बच्चन के कैरियर में बगर यह मूवी हीट हो जाती है, तो अभिशेख बच्चन का इस मूवी से कैरियर में काफी बड़ी च्छलांग मिलेगी और देखा जाए दोस्तों हम आपके लिए ऐसी वीडियो बनाते रहेंगे वीडियो पसंद आजाए तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हम आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार बाइब बाइब